आप वृंदावन गए हुए होगे, हरिद्वार गए होगे, ऋषिकेश गए होगे, और भी आध्यात्मिक मेलों के अंदर गए होगे। वहाँ पर एक सबसे चीज क्या होती है कि वहाँ बड़े बड़े माइक लगे होते हैं। हम भी गए कि काले घोड़े के नाल की अंगूठी ले लो, ये रत्नों की अंगूठी ले लो, ये ऐसे रत्न भाग्य बदल देंगे, शनि का प्रभाव नहीं होगा, राहु नजदीक नहीं आएगा। बड़े बड़े माइकों में ये आवाज आपके कानों में गूंजती होगी। आप कुछ लोग प्रभावित होकर के वो अंगूठियां, वो चमकीले पत्थर, रतन वगैरह कुछ न कुछ उठा करके ले भी आए होंगे, क्योंकि परेशान आदमी जो होता है ना, वो कहीं ना कहीं से सुख की आशा में कि कहीं से भी मुझे कुछ सुख मिल जाए, शांति मिल जाए, मेरा ये काम बन जाए, इसी आशा में कहीं भी कुछ भी करने के लिए तैयार होता है। और इस आपकी जो मानसिक हालत है, इसी का लाभ वो लोग उठाते हैं और आपको बड़े-बड़े सपने दिखा करके इन चीजों को, इन वस्तुओं को आपको बेच देते हैं। टीवी के ऊपर भी देखा होगा आपने, रात में तो यही प्रोग्राम चलते रहते हैं कि वो आ गया, वो माला आ गई, वो रिंग आ गई, वो और कुछ आ गया, धातु की बनी हुई है, अष्ट धातु की है, ये मूर्तियां हैं, वो ये हनुमान जी की है। आजकल तो देवताओं के साथ नाम जोड़ दिए जाते हैं इनके, कुछ नीलम वगैरह के नाम बड़े-बड़े एक्टर के साथ, स्टारों के साथ जोड़ दिए जाते हैं कि उसने पहना था नीलम, भाग्य ही बदल गया, आप देख लो। आप प्रभावित होते हैं सुनकर के। चित्र ऐड कर दिए जाते हैं, एडवर्टाइजमेंट करवाई जाती है बड़े-बड़े स्टार से पैसे दे करके कि हमने ये पहना वो हो गया। आप वो सुन करके अपने जीवन में समझते हो जब इनका होगा मेरा भी हो जाएगा। ये जो आपका विचार है ना, ये आपको धन की भी हानि देता है, आपको मन की भी हानि देता है, आपकी आशाएं भी टूट जाती हैं, आप आस्तिक से नास्तिक भी होने लगते हो, आपका परमात्मा और संतों के ऊपर से विश्वास भी उठ जाता है कि कोई भागवत करने वाला बोले ऐसा कर दो ऐसा हो जाएगा, अगर नहीं हुआ तो हम उसको संत मान लेते हैं कि ये तो भागवत कर रहा बहुत बड़ा संत होगा। लेकिन ऐसा नहीं है, वो मात्र एक पढ़ी गई वस्तु, किताब है, पुस्तक है, वो बोलते जा रहे हैं धारा प्रवाह, इसे ज्यादा कुछ नहीं है। तो ये जो रहस्य है, ये जो खेल है, कुछ साइंस के दृष्टि से देखा जाए तो ये एक प्रकार से थोड़ा बहुत अंश मात्र प्रभाव करता है, नाम मात्र का, इससे ज्यादा कुछ नहीं। लेकिन अगर आप अपने आप को समझोगे, आप अपने जुनून को समझोगे, आप अपने हौसले को समझोगे, आप अपनी अंदर की नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी को समझोगे, आप अपने अच्छे और बुरे कर्मों को समझोगे, आप अपनी ताकत को पहचानोगे, आप अपनी आत्मिक शक्ति को पहचानोगे, आप अपने मन की वाइब्रेशन को पहचानोगे, आप अपने चारों तरफ एनर्जी का जो क्षेत्र है उसको पहचानोगे, आप अपने ध्यान को पहचानोगे, आप अपने संतों के, महात्माओं के, पूर्वजों के, माता-पिता के रास्ते के ऊपर चलोगे, तो ये चीजें नामात्र की रह जाएंगी। इनका इतना ज्यादा ना प्रभाव होगा, ना कुछ कर पाएंगी, ना आपका विकास हो पाएगा। आप निर्भर हो जाओगे बस कि मैंने ये डाल लिया और बस सब अच्छा हो जाएगा। ऐसे अच्छा नहीं होगा। अच्छा होगा आपके जो हौसले हैं उनसे, अच्छा होगा जो आप अच्छे कर्म करते हैं उनसे, अच्छा होगा जो आपके डिसीजन पावर है उससे, अच्छा होगा आपकी संकल्प शक्ति से, अच्छा होगा आपकी पॉजिटिविटी से, अच्छा होगा जो आपके अंदर में जो नेगेटिविटी है उसको तोड़ने से, अच्छा होगा समाज और आसपास के जो आपके लोग हैं उनकी भलाई करने से। अगर आपने ये धारण कर लिया और बुरा करते हुए घूमते रहे, क्या आपका भला हो जाएगा? सपने में भी नहीं हो सकता।
तो आप इन चीजों से थोड़ा संभल करके रहें और केवल इनके ऊपर भी डिपेंड ना हो जाएं, निर्भर ना हो जाएं। अपने आप को पहचानो, अपने आप को जानो और अपने आप तक पहुंचने की कोशिश कीजिए। जब आप अपने आप तक पहुंच जाओगे तो इनका अस्तित्व भी समझ आ जाएगा और आपको अपना अस्तित्व और उद्देश्य, लक्ष्य और अपने अंदर जो ताकतें छुपी हुई हैं, सबका सब कुछ आपके सामने आना शुरू हो जाएगा।